minecraft हार्डकोर अगर तुम एक बार ही मरते हो तो तुम कभी स्पॉन नहीं होते हो। एंड ये एडवेंचर कर रहा हूँ मैं स्टार्ट अपने दो दोस्तों के साथ, पापड़ी और गोश राइडर एंड ऐसे प्रोजेक्ट्स को लाने में यार बहुत ज़्यादा टाइम लगता है लाइक पचास घंटे तक लग जाते हैं। एंड तुम्हें वो दोनों बटन दबाने में सिर्फ़ पाँच सेकंड लगेंगे लाइक एंड सब्सक्राइब का तो कर देना प्लीज़ वैसे तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं कि यार मैंने आती यार वुड ग्रैब करी एंड उससे बना ली wooden pickaxe and wooden pickaxe से यार बना ली एक स्टोन पिकैक्स एंड फिर सीधा माइनिंग स्टार्ट करी एंड मुझे थोड़ा बहुत आयरन भी मिल गया जो कि यार बिगिनिंग के लिए बहुत अच्छा था। लाइक भाई पूरी ट्रेल मिल गई थी लाइक अनलिमिटेड आयरन टाइप हो गया था एक बार के लिए शुरू शुरू में, जिससे यार मेरा अच्छा खासा आर्मर बन जाएगा, क्योंकि यार मॉब्स का बहुत डर रहता है हार्डकोर में। एंड खाने का जुगाड़ मैंने किधर से किया तुम देख सकते हो। लाइक स्टार्टिंग में ये भी अच्छा जुगाड़ हो गया था। अब यार हार्डकोर की स्टार्टिंग में दिन ढलती यार मैं नीचे छुप जाता था ज़मीन के अंदर, एक छोटा सा बंकर बना के। एंड गेस what जो यार मेरे दो दोस्त थे जो एडवेंचर के लिए गए थे, उन्हें विलेज मिल गया था। चलो कुछ तो काम आए। विलेज में घुसते यार मैंने लूट के लिए रिसर्च करी एंड यार मुझे देखो यार क्या दिखा, एक ब्लैक स्मिथ एंड खुशी खुशी में अंदर जा ही रहा था एंड देखो यार मेरे साथ क्या होता है अभी। चेस्ट के अंदर इन्होंने यार लोल लिख दिया मतलब यार इधर अच्छी खासी लूट हो गई, उन्होंने लूट ली मेरे दोस्तों ने। चलो बैक टू द टॉपिक यार, अब यार सबसे पहले यार मैंने विलेज में आते कुछ नोटिस नहीं किया, सीधा आयरन फार्म बनाना शुरू किया, क्योंकि यार वो एक बेसिक चीज़ थी जो मैं यार हार्डकोर में हमेशा चाहिए होगी आयरन एंड यार इधर फार्म बनाते हुए देखो यार क्या हुआ मतलब कि यार इतने सारे ज़ॉम्बीज आ गए। लाइक भाई मैंने इतने सारे ज़ॉम्बीज ना पहली बार ही देखे थे साथ में तो यार मैं बिल्कुल डर गया था। एंड यार मेरे पास पूरा आर्मर भी नहीं था। वो तो अच्छा यार हमें एक आयरन गोलम ने हेल्प कर दी। एंड उनमें से ही एक ज़ॉम्बी को यार हमने बोट के अंदर बिठा दिया, जो कि यार विलेजर्स को डराता रहेगा अपने आयरन फार्म के अंदर। एंड यार इधर हमने विलेजर्स भी ब्रीडिंग के लिए लगा दी थी, क्योंकि यार इनसे हमें चाहिए था डायमंड का आर्मर टूल्स एंड बहुत सारे विलेजर्स चाहिए थे यार ट्रेडिंग के लिए लाइक मतलब इसलिए। And here was the moment where I was going to die and इसका जिम्मेदार सिर्फ़ एक बंदा था, पापड़ी। ओ इसकी पागल है क्या?
कौन है ये?
कौन था ये? ओ पापड़ी, तूने किया ये सब? हो, खाना दे मैं बना टू टू आउट यार मैं सिर्फ़।
ये ले।
पागल है क्या? वर्ल्ड खत्म था अभी। एंड ये सब हुआ था यार जब हम आयरन फार्म का ना किलिंग चैम्बर बना रहे थे। एंड यार इधर मैं यार वुड चॉप करने लग गया क्योंकि यार जो भी मैं वुड चॉप कर रहा हूँ ना यार, इसकी मैं बनाने वाला हूँ स्टिक्स एंड उसको ना फ्लैचर के साथ ट्रेड कर लूँगा एंड यार उससे एमरल्ड ले लूँगा एंड एमरल्ड से यार अपन लेंगे डायमंड के आर्मर एंड टूल्स एंड इधर यार देखते देखते यार मेरे आर्मरर ने खोल दी थी यार डायमंड के आर्मर की ट्रेड तो यार मैंने बिना वक्त लगाया यार अपने अस्सी हज़ार के यार जूते, अस्सी हज़ार के जूते हाँ डायमंड के खरीद लिए यार उसी से, जल्दी से एमरल्ड से। एंड ऐसे यार मैंने टूल स्मिथ को भी यार अपग्रेड करता रहा क्योंकि यार वो बहुत ज़रूरी था। लाइक यार हमें टूल्स भी तो चाहिए डायमंड के। एंड यार इधर यार आयरन अपने लिए बहुत अच्छी चीज़ थी क्योंकि यार उससे मैं हर बंदे से ट्रेड कर पा रहा था। एंड वो यार हमारे पास अनलिमिटेड था अपने आयरन फार्म के कारण। एंड ऐसे आगे बढ़ते बढ़ते यार हमारे यार डायमंड के टूल्स भी लोगों के, जैसे कि डायमंड की शोवल एंड हो भाई जो कि यार मैंने ले ली उसी बंदे से उसी टाइम एंड यार इधर यार मतलब मैं पूरा डायमंड के आर्मर में हो चुका हूँ फाइनली अपग्रेड भाई। लाइक भाई बस अब थोड़े बहुत ना टूल्स रह गए उन्हें भी हम जल्दी से कर लेंगे। मैं इधर यार को यार वुड चॉप करना यार वुड चॉप करेंगे वुड बेचेंगे एंड लाइक वही काम करेंगे। एंड यार हमें एक और खुशखबरी यार मुझे तुम्हें देनी थी कि यार हमें एक मोब स्पोनर मिल गया लाइक जो कि क्रेजी चीज़ है यार, हम इधर एक एक्सपी फार्म बना सकते हैं। एंड यार स्केलेटन का तो यार इससे यार मतलब बड़े बड़े चीज़ें मिल जाएगी हमें। एंड देखो यार आज तो लग यार मतलब कितना अच्छा चल रहा है। भाई डायमंड मिल गए। एक बारे में भी इसमें फॉर्च्यून है क्या? मुझे देखनी है। क्योंकि अगर फॉर्च्यून हुई तो यार बहुत तगड़ा काम रहेगा। बट यार इधर फॉर्च्यून नहीं थी मेरे पास। बट मैं सोचा यार तीन या चार डायमंड ही तो पूरे तो यार मैंने ना तोड़ ही ले तो यार मतलब ना क्या ही करेंगे अपन यार इस पर भी फॉर्च्यून इस्तेमाल करके। तो बस यार मैंने डायमंड तोड़ लिए एंड यार मैं इसे ले गया यार अपने यार घर पे। एंड यार जब मैं ऊपर डायमंड लेके आया तो यार इधर मैंने देखा कि यार गोस्ट राइडर काम कर रहा था अपने ट्रेडिंग हॉल बनाने में यार, जो भी यार अपने यार विलेजर थे उनको यार अपना ट्रेडिंग हॉल में शिफ्ट करने वाले हैं। तो बस अब यार तुम देखो कि यार होता क्या है तो three two one and let's go and यार इधर हम नए विलेजर्स लेके आए यार, जिनको यार हम बनाएँगे यार लाइब्रेरियन जिनसे यार अपन मेंडिंग प्रोटेक्शन फॉर एंड बढ़िया बढ़िया सी एंचांटमेंट्स लेके आएँगे यार, क्योंकि protection is like best thing in hardcore and trader hall के पीछे बना लेते हैं यार हमने विलेज ब्रीडर एंड उधर से आप यार विलेजर्स लेके आ रहे थे ट्रेडिंग हॉल के अंदर बारी बारी। देख रहे हो मतलब क्या चल रहा है? This was the time to protect me with protection four तो यार मैंने अभी प्रोटेक्शन फोर की मतलब यार किताबें खरीद ली एंड अपने आर्मर पे लगानी थी तो लगा लेंगे भाई जल्दी से उसे। एंड यार अब हमें जाना था नैदर में तो यार नैदर में जाने के लिए चाहिए होंगे ऑब्सीडियन तो यार मैं एक बड़ी सारी केव में चला गया यार 1.19 की यार। एंड यार इधर पता नहीं यार कितने डायमंड्स यार मतलब मेरी नज़रों के आगे तीन तीन डायमंड है बट यार वो मैं नहीं ले पाया यार, मेरे यार मतलब दोस्त ने चुरा लिया यार वो डायमंड भी यार मतलब यार मैंने ढूंढे थे यार, मेरे होने चाहिए थे वो। लगाओ यार इधर हमें पाँच डायमंड मिल गए थे जिनके यार आप एन्चांटमेंट टेबल बना पाएँगे, जो कि एक अच्छी चीज़ रहेगी हमारे लिए। ओके चलो अब यार मेन काम पे आते हैं यार, इधर इतने बड़े बड़े लावा पूल थे, दो मिनट में यार हमने पानी घेरा एंड जितने ऑब्सीडियन आप लेके जा सकते हैं ना, उतने ऑब्सीडियन आप लेके जाएँगे यार। मतलब पहले तो यार अपन एक बार नॉर्मल सा नेदर पोर्टल बनाएँगे तो फोर्टीन ऑब्सीडियन ही लेके जाएँगे हम। एंड यार इधर हम से नेदर के लिए रेडी तो यार उसके लिए ना खाना चाहिए था तो हमने यार खाना भी ना विलेजर्स के साथ ना ट्रेड मार लिया, क्योंकि यार वो देर से हमें पंपकिन पाए यार, जो कि यार एक अच्छा सोर्स ऑफ़ फ़ूड है तो अपन वो ले लेते हैं। एक गुड स्पॉन के लिए यार अपन यार विश किया एंड यार अपन ने सीधा नेदर पोर्टल किया लाइट अप एंड यार सीधा अंदर चले गए एंड हमें यार स्पॉन देखो यार ठीक ठाक मिला। ये ब्लू वाली बायो में मिला यार, ये ब्लू वाली बायो का यार नाम क्या तुम कमेंट सेक्शन में बताना एक बार के लिए मैं भूल गया हूँ। एंड गाइस हर जगह ना यार इधर लावा पूल थे यार। एंड फिर क्या यार सौ ब्लॉक्स के रेडियस के अंदर यार हमें नेदर फोर्ट्रेस मिल गई। देखो मैं नेदर फोर्ट्रेस को हंट करने में ना वाहियात हूँ। लाइक भाई मुझसे नहीं हो पाता, मैं मर जाऊँगा, मुझे पता है। एंड देखो यार अभी दो क्लिप्स में तुम्हें दिखाऊँगा, उसको देख के तुम यार बिल्कुल डर जाओगे, तुम्हें पता चल जाएगा मैं फोर्ट्रेस को कैसे मतलब मैं हंट करता हूँ। तो इधर है क्लिप, इधर मैं क्या हुआ, मैं एक विदर स्केलेटन से आराम से लड़ रहा था एंड विदर स्केलेटन ने क्या, बेटा तू लावा में तैरना, लावा में मज़ा आएगा। और विदर के इफ़ेक्ट देके गया रहा ना भाई। यार देखो यार मैं इधर खाना खाता रहा एंड यार हिम्मत नहीं आ रही। यार मेरे पास प्रोटेक्शन फोर थी ना, प्रोटेक्शन फोर का यही तो फ़ायदा है यार कि यार मतलब प्रोटेक्शन है भाई, सिस्टम है भाई पूरा यार, मतलब ना मैं बच गया पूरा, इस बार ही बच गया। बट अगला सीन देखोगे तो तुम और रो दोगे। अभी हेयर्स द क्लिप.
तो यार इधर मैं उसी टाइम यार ऊपर ब्रिज कर रहा था एंड ऊपर ब्रिज करते हुए देखो यार क्या होता है। एक तो मेरे पास ना टोटम नहीं थी, मेरी यार प्रॉब्लम वाली बात ये थी यार टोटम भी यार अपन अगले सीजन में, अगले सीजन में क्या मतलब अगले एपिसोड में अपन बना देंगे उसका फार्म। बट यार इधर मैं दोबारा गिर गया था यार अंदर यार लावा में यार, इस बारी भी सीन ना केरला वाला हो गया था। लाइक भाई बचना इस बार भी नामुमकिन टाइप था, बट वही प्रोटेक्शन फॉर ऑन टॉप भाई अपन दोबारा से बच गए भाई। मैं ब्लॉक्स वगैरह लगाने में इतना ज़्यादा वो हो गया था। तो यार मैं सोचा यार साइड वाले टावर की ब्लॉक्स तोड़ देते हैं एंड उधर ही आप एक बारी के लिए खड़े हो जाएंगे एंड खाना खा लिया मैंने यार फिर। बट यार इधर मेरे आर्मर की ना हेल्थ बिल्कुल कम हो चुकी थी। फिर यार मेरे दोस्त ने सजेशन दी कि यार तू एंडरमैन मार ले यार फिर यार, क्योंकि अपन को जाना था यार एंड में। एंड इधर मैंने यार इनसे बहुत तगड़ा प्रैंक किया, देखो चार पल हो दस पल हो चुकी है। ओके let's go.
क्या यार?
क्या कह रहे हैं तू? प्रैंक हो गया, हो गया ना? अब बैठेगी एक सेकंड में तो गुस्सा तो आ ही गया होगा पूरा। तो यार अभी इधर यार मैं एंड के पोर्टल की खोज में निकल गया एंड यार अपन को वो मिल भी गया। एंड अब यार फिर मैं भी अब कूद ही जाता हूँ यार इसके अंदर। एंड बस अब इधर यार अपनी होनी थी यार आखिरी अंतिम घड़ी चालू यार, मतलब कि यार हमको यार सबसे पहले ना एक तो लाइब्रेरी मिल गई यार इधर ना अपन को एंड पोर्टल यार बहुत देर बाद मिला एंड एट लास्ट वो भी मिल ही गया था। लाइब्रेरी में यार कुछ ज़्यादा कुछ मिला नहीं, बट यार फिर भी यार इसके मैंने ना स्क्रीनशॉट ले लिया क्योंकि यार ये काम आ सकते हैं इसकी बुक्स। एंड अब देखो मैंने क्या किया, मैंने यार जल्दबाजी में यार अपने डायमंड के बूट्स लावा में गिर दिए।
भाई किस्मत तो इसको कहते हैं भाई, बूंदी किस्मत।
<laughs> एक भी नहीं लगी थी कितने। ओ
रुक जाओ एक बार, जाना मैं।
इधर अब किस्मत डबल खराब थी क्योंकि मैंने बूट्स भी गिर दिए और एक भी पर्ल नहीं लगी हुई थी। एंड में जाते यार हमने मेन आइलैंड पे यार ब्रिजिंग स्टार्ट कर दी and it was an easy fight bro. Like मैंने तो कुछ किया नहीं, बस यार मैं गया, उन्होंने यार क्रिस्टल तोड़ ही दिए थे मेरे दोस्तों ने यार जल्दी से। एंड यार मैं बीच में गया एंड मैंने उसकी पूंछ पे मारा बारी बारी एंड वो मर भी गया। It was easy यार, शार्पनेस फाइव का कमाल है भाई। एंड ड्रैगन के मूर्ति यार हम तीनों दोस्त ना भिखारियों की तरह ना इसकी एक्सपी इकट्ठी करने लग गए। लाइक यार मैं तुम्हें क्या ही बताऊँ, लाइक भाई हर जगह यार इसकी एक्सपी हो रही थी एंड जिसके कारण यार हमारे पूरे आर्मर रिपेयर हो गए थे क्योंकि यार इन सब पे मेंडिंग लगी हुई थी। एंड इसके बाद यार हमने नेक्स्ट जनरेशन भी ले लिया, मतलब ड्रैगन का एग भी हमने ले लिया। हाँ हमने नीचे टॉर्च लगाई और एग ले लिया। एंड फिर चले गए हम यार रिमोट गेटवे वाले पोर्टल के पास क्योंकि यार अब हमें चाहिए थी इलाइट्रा और तीन तीन इलाइट्रा चाहिए थी क्योंकि तीन तीन बंदे थे, तो हम उधर चले गए। एंड रियली इधर मैं मरने वाला था, अगर इधर नीचे नेदर के ब्लॉक्स ना होते तो मैं सीधा वॉइड में जाता एंड पूरा वर्ल्ड खत्म।
एंड फिर क्या यार, हम सब तीनों दोस्त यार लग गए यार ब्रिजिंग करने यार। पहले तो यार हम तीनों साथ में गए एंड यार गोस्ट राइडर को एक मिल गई एंड सिटी। तो यार गोस्ट राइडर को वो एंड सिटी मिली तो यार मतलब यार हमने सोचा कि वो इलाइट्रा हम दे देंगे यार गोस्ट राइडर को। एंड यार मैं और पापड़ी यार अलग अलग यार एंड सिटी ढूंढेंगे एंड यार अपन इलाइट्रा ढूंढ लेंगे यार, ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है तो अपन ढूंढ लेंगे बस। बट स्टिल यार मैंने इस एंड सिटी की यार थोड़ी बहुत यार लूट ली एंड यार एक थोड़ी बहुत ना यार शेलकर शेल भी इकट्ठे किए क्योंकि यार वो हमारे काम आएंगे। एंड यार एक एंडर चेस्ट भी ले ली क्योंकि यार ये it's like यार सबसे यूजफुल आइटम लगती है जो कि यार मुझे minecraft में तो मैंने वो ले ही ली यार, मतलब समझ रहे हो ना। एंड इधर यार मुझे गोस्ट राइडर ने ना एक बूट्स ऑफर करे एंड उस बूट्स पे कर्स ऑफ बाइंडिंग थी, या मतलब वो जूते कभी नहीं उतर सकते जब तक तुम मरो ना। एंड ये एक हार्डकोर का वर्ल्ड है। ओके पुरानी चीजों को भूल जाते हैं। एंड यार अब मुझे एक और एंड सिटी मिल गई थी यार, एंड जिसके ऊपर शिप भी था, तो यार फाइनली हमारी भी लाइट्रा आ जाएगी एंड हम उड़ पाएंगे। तो मैं क्या यार, मुझे यार सीधा लेविटेटिंग इफेक्ट मिल गया था, बारी बारी मिल रहा था, तो यार मैं सीधा शिप की तरफ ही उड़ गया पूरा एंड इलाइट्रा ले ली मैंने फाइनली। यस, ये सबसे अच्छा दिन था मेरे हार्डकोर के वर्ल्ड का, क्योंकि यार इधर मुझे यार लूट भी बहुत तगड़ी मिल गई थी, लाइक चार डायमंड मिल गए थे इसी चेस्ट में भाई, मतलब जो कि यार मेरे लिए बहुत अच्छी चीज थी लाइक। तो मैंने क्या किया, कलेक्ट कर लिए। एंड सिटी के पास में यार एक एंड गेटवे भी था, तो यार मैंने उस गेटवे का यूज किया एंड मैं सीधा आ गया अपनी पुरानी वाली लोकेशन पे। And let's go guys, we finally did it. अपन ने इलाइट्रा हंट कर ली without any totem etcetera and all. And यार मैं अपना सही सुरक्षित घर भी पहुंच गया। एंड इधर मैंने अपनी लाइटर पे लगा दी थी मैंडिंग एंड उसका नाम रख दिया परिंदे के पर, क्योंकि हम एक परिंदे एंड उसके पंख है ये हमारे, तो सही नाम लगा मुझे ये। तुम्हें कैसा लगा नाम कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो ये अपना minecraft का हार्डकोर का वर्ल्ड जो कि अब पूरा प्रोग्रेस हो चुका है। एंड साइड में दोनों मेरे दोस्त जिन्होंने कुछ नहीं किया। तो फिलहाल को अभी हम खड़े सबसे हमारी ऊंची बिल्डिंग पे जो कि हमारा एक्सपी फार्म, यस अगर तुम्हें विजिबल हो रहा है तो। एंड इधर से हमारी पूरी एसएमपी दिखती है एंड एक ये मोटे वाला पेड़, अपनी लाइटर से अपन इधर तक चलते हैं जिधर यार बहुत सारे पेड़ उगे हुए हैं। एंड इधर से आप वुड चॉप कर लेते हैं। एंड इधर थोड़ा अपना बैम्बू का फार्म एंड ये एक पुरानी सी मतलब एक बिल्डिंग है, इसे हम अगले सीजन में, अगले सीजन में क्या मतलब अगले एपिसोड में हम पूरा तोड़ देंगे। एंड ये घर आते हैं यार अपने गोस्ट राइडर भाई का, जिसके अंदर एक डायमंड का पूरा आर्मर है। मेरे पास भी वैसे पूरे डायमंड का आर्मर है अगर तुम देखोगे, बट मैंने, मैंने गलती से आयरन बूट्स पहन लिए जिन पे कर्ज ऑफ बाइंडिंग है। एंड ये आ जाता है यार मेरा प्यारा घर यार, जो कि यार मतलब पूरा यार छोटा सा प्यारा सा है बिल्कुल। एंड ये अपना विलेजर होल जिधर यार सारे अपने मेंडिंग के villagers, fletchers and etcetera and all सारे विलेजर्स अपने इधर ही है।
एंड ये हमारे यार मतलब एक खाली यार प्लेयर का घर यार, जो कि पापड़ी है, बिल्कुल निठल्ला प्लेयर है। हाँ थोड़ा बहुत स्टफ इसके पास भी अच्छी खासी लूट। ये तो बस अभी एक शुरुआत है। अभी अभी हमने इसमें और भी चीजें बिल्ड कर रखी है, जैसे कि एक एक्सपी फार्म जो कि मैंने तुम्हें शुरू शुरू में बताया था, एक आयरन फार्म जो कि हद से ज्यादा इंसेन है, जिसकी लूट इंसेन, हद से ज्यादा इंसेन है भाई। एंड एक क्रीपर फार्म भी यार जो कि यार थोड़ा बहुत चलता है, थोड़ा बहुत नहीं चलता, मतलब आधा अधूरा चलता है। एंड इधर थोड़े बहुत यार अपने वीट के पैचेस बना रखे हैं, जिधर आप वीट उगाते हैं। एंड शुगर केन का भी फार्म बना रखे, छोटा सा प्यारा सा। एंड अगर प्रोग्रेस की बात की जाए तो यार हम सबके पास इलाइट्रा भी है एंड यार मतलब सब बढ़िया सामान, सब कुछ यार मैक्स एन्चांटेड चीजें भी है। नैदर में हमने यार कुछ ऐसा खास बिल्ड किया नहीं, बट यार हमने एक एक्सपी फार्म बिल्ड कर रखे अपने ओवरवर्ल्ड में, जो कि बहुत काम आता है। ये रहा वो प्यारा सा एक एक्सपी फार्म यार, देखो इधर लूट भी आती रहती है अच्छी खासी। फिलहाल को जल्दी से ऊपर चल जाते हैं अपन। एंड गाइस इसी एपिसोड के साथ यार हमारे ना 98 डेज ना पूरे हो चुके हैं। अगर तुम साइड में देखोगे तो लाइक पूरे 100 डेज ही पूरे हो चुके हैं। एंड हमने हद से ज्यादा तरक्की कर ली है, हद से ज्यादा एक सिटी बिल्ड कर ली है। बट यार अगले 100 डेज का सेशन ना इससे भी ज्यादा डबल इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। अरे तुम लोग इधर तक आ गए, इसका मतलब यार तुम्हें वीडियो तो देखो यार पसंद आई है। एंड यार इस एपिसोड को बनाने में यार बहुत हद से ज़्यादा मेहनत लगी है और टाइम लगे, तो यार तुम सपोर्ट दिखा सकते हो सब्सक्राइब का बटन दबा के एंड लाइक का भी बटन दबा ही दो यार, क्योंकि यार वो मुझे हद से ज़्यादा मोटिवेट करता है। एंड अगला पार्ट यार उतनी जल्दी आता है जितने ज़्यादा लाइक्स आते हैं, लाइक मतलब खुशी उतनी होती है ना यार। तो चलो यार bye bye and have a great day, great time.